और जिसका डर्था लगता है अब वही होने जा रहा है इसराइल इरान के परमाडू अड़ों पर बहुत बड़ा हमला करने जा रहा है वही रूस और चीन ने इरान की पीट पर हाथ रख दिया है अब ऐसे में खौफ ये पैदा हो गया है कि क्या इसराइल और इरान के बीच परमाडू जंग होने जा रही है, देखे रेपोर्ट परमाडू शुद्ध एरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाडू ठिकानों पर हमला किया तो ये तै मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलक जपकते ही करतेंगे इरान के पंकर में घातक मिसाइलों का ऐसा जखीरा मौझूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के परमाडू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के परमाडू हमलों से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इसरेल इरान के किन परमाडू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इसरेल के अफ़बार The Times of Israel के मताबिक इरान के फोटो और नटसन परमाडू ठिकानों पर इसरेल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोटो परमाडू ठिकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर वम किराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोटो परमाडू ठिकाने को तबाख किया जा सके दाबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौजूद फोर्डो परमाणों फिकाने को अगर इसरेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाह कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुकसान साबित होगा ऐसा नहीं है कि इसरेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवत इसरेल के फाइटर जेट इरान के परमाणों फिकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इसरेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के बुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानी IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने बाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को बताया कि इरान के परमाणो ठेकानों पर इसरेल के हमले का खत्रा बढ़ चुगा है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणो ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक आईये IAEA के अधिकारी इरान के परमाणो ठेकानों का नीरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती ही इरान में इस्थाली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथेंब का भी है परमाणू शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं भूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्त इरान दुनिया में आत्मगादी ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टिक, क्रूज और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणू बंसे बहुत कम वक्त में लैस हो सकती है इसी वज़़े से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणू फैसलेटी पर हमला करना इस्रेयल के लिए एराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने परमाणू के साथ अस्वल्ट्विन वे फिरार लेता ही